तो हमारा फैरा टॉपिक इसमें बनेगा मैंगनेटिक फील्ड द्यूटू करेंट देना इस तरह से और इसमें पुछ आई मैंगनिटूड कर रहा है तो हमें यह दो बात पता चलेगी इसके चारों तरफ मैंगनेटिक रिएट हो गई होगा लेकिन कैसा होगा उसे देखेंग करेंगे कैसा और एकार्ट बोर्ट को इस इस में आपर और यह ए यह वायर इस में से पास कर दो अब आपको क्या करना है यहां से इसको कनेक्ट कर देना है बैटरी के थ्रूं नेगिटिव टेर्मिनल पॉजय को एक लिए बीच्त्व लगा करने के लिए और क्या चाहिए एक की ऐसे करके कनेक्शन बन जाएंगे अभी स्विच और नहीं कर रहे हैं ठीक है अब आपको यहां पर आपके पास दू तरीके हैं आप यह तो आइरन फिलिंग्स का यूज कर लीजेगा आइरन फिलिंग्स का बहुत छोटे-छोटे आइरन क अच्छी होती है उसकी और मैगनेटिक फील्ड में एट्रैक्ट हो जाएगा मैगनेटिक फोर्स से इसके चारों तरफ आप ऐसे करके कहीं पर बिखेड देंगे आइरन फिलिंग्स कि दूसरा तरीका क्या है आप एक आइरन हो सुरी मैगनेटिक निडल लेकर बैट यह दो तरीके हैं पहले पहला वाला समझते हैं जब हम इसमें स्विच ऑन करेंगे यह पॉजटिव नहीं नेगेटिव करेंट यहां से ऐसे करके जाएगा इधर से वापस आ जाएगा तब जो आइरन फिलिंग्स आपने इसके चारों तरफ डाली थी यहां शीट पर वह ख अपना मौमेंट बनाने में दोगारा की अपने आप चल लोगा तो जाने सकते इतना डाज़ा फोर्स हो नहीं तो थोड़ा-थोड़ा टैप कर देंगे तो रियरेंट हो जाएंगे तो इस तरह के चारों तरह आइए वो कैसी शेप में आ रहा है कॉंसेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में आ जाता है अधर्वाइस के अगर त्याम जैसे यह वायर है इस तरह का आप यहां पर एक रख लेते हैं मैंगनेटिक निडिल कि इस वाले मैंगनेटिक फोर्स की वज़ा से फील्ड की वज़ा से वो किसी एक डारेक्शन में ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाता है माले ऐसे हो गया तो जिदर उसका यह पॉइंटर होगा एरो है डर्यारो टेल वहां पर पैंसल से मार्किंग कर लेंगे रांगे मिए ऐसे और यहां रहें चारण़े और ऐसे कोशिश करेंगे की जो इसकी डेल हो जाए इस वाले डॉमर के सामने आ जारे हाँ पीड़ों से इसे आ रहा है पिर से और पाइंट मार्क कर लेंगे इसको को आठा देंगे यहांसे ऑन विशा है को कि इस तरह से करते करते आपको यहां सारे में रफना पड़ेगा और आपको कुछ पॉइंट्स मिलते चले जाएंगे अगें यह विल गैट थे पैटर इस तरह फाइन समझ माया यह था इस्ट्रक्चर ऑफ मैगनेटिक फील्ड क्रियेटेड ड्यू टू अट्स्ट्रेट करेंट केरीं कंडक्टर कैसी होती है कंसेंट्रिक सर्कल्स आपने क्या दिया और फिर टैप किया तो आप देखेंगे कि यह सर्कल पास पास आ जाएंगे और नंबर में बढ़ जाएंगे पहले कम दूरी तक फिर और जादो दूर तक फैल जाएंगे इससे क्या पता चलेगा इस ट्रॉंग हो गया है और इंक्रेशिंग तरेंट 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 फिर इस तर्फिर आपने करने से तो फिर यह तो होंगे नहीं को फिजिकल मैनुल फोर्ट वहां पड़ेगा अटाली के लिए और किया कर सकते हैं करेंट की डारेक्शन को कर देते हैं यहां से पॉलैरीटी चेंज कर दीजिए अग्या ना दिस पॉजितिव तो रिवर्स होगी डारेक्शन गोईंग डाउनवर्ड और यहां से इदर निकल जाएंगे ऐसे हैं तब हमने यह अब्जर्व किया फिर से टैप करके देखा तो पैटर्ण में कोई चेंज नहीं है लेकिन अगर आप यहां पर रख रहे होंगे तब आपको उस पर लगने वाला फोर्स जो टॉर्ग है उसकी लेकिन उसकी डाइरेक्शन बदर जाएगी तो डाइरेक्शन निकालने के लिए हम पढ़ेंगे राइट हैं थम रूल जिससे भी बताएंगे आपको कैसे कैल्कुलेशन होगी आर्यटिंग देट तो पहले इंफ्रेंस देखिए क्या क्या हमें रिजल्ट मिलते हैं सबसे प अधो coloredzych इत्तार प्रूल यह व्यून हुआ ओक और से और व्युक्तृ पनेइग होगी लमीर मेणी फील्ट लाइम ऐसे कह मैगनेटिक कि फिल्ड लाइज इन प्लेन पर्पेंडिकुलर तो डारेक्शन ऑफ करेंट अगर ऐसे रखते तो इस तरह की सर्कल्स देखने को मिल जाते हैं उसके पर्पेंडिकुलर और इन सारे सर्कल्स का सेंटर कहां भी होगा कि पहली बात समझने आगी कि जो मैंगनेटिक फिल्ड लाइन सोती है और इन सारे सब्सक्राइब प्लें होता है विच इस पर्पेंडिकुलर तो बादल दिया सब्सक्राइब कर दिया तब क्या होगा दा पैटर्ड ओफ आयरें फिलिंग्स इस नौट दिफ चेंज्ट पैटर्ड पर फर्क नहीं पड़ेगा मैंगनेटिक फिल्ड वैसा ही है जैसा था फिर बटर डारेक्शन ओफ डिफ्लेक्शन ओफ कंपस निदिल वुड भी अपो जलती है जैसे अगर आप यहां पर देखें आपको यह फाइंड करना है कि इस जगह पर मैंगनेटिक फिल्ड की डारेक्शन क्या है तो आप यहां पर बना लोगे टेंजेंट इस वुड बिदा डारेक्शन अगर करेंट अबोसित होता तब इदर को बना देगे सेम तैंजेंट दूसरे डारेक्शन में अंडर्स्टॉड ओके ओन इंक्रीजिंग दा करेंट इंक्रीज कर दिया तब क्या होगा मैंगेटिक फील्ड लाइंस बिकम डेंसर इंडेंसर और देंस होती चले जाएंगी पास पास आथी चले जाएंगी अब यहां तक ही बन रहे हैं अगर आप करेंट बहुत जादा बढ़ात होगे तो और दूर तक भी अरेंजमेंट हो जाएगा करंट से स्ट्राइट हो जाता है अब समझेगा अगर इसमें यह पताओगे डाइरेक्शन अब यह हमेशा स्ट्रेट के लिए अप्लाई करना है आपको ठीक है if you hold a straight current carrying conductor in your right hand if you hold the straight current carrying conductor in your right hand such that thumb points in the direction of current current अबट जा रहा है थम भी उपर जा रहा है then the direction of curling of fingers आपके fingers किदर को curled हो रही है it gives you the direction of magnetic field around the conductor समझ गये क्या if we hold a straight current carrying conductor in our right hand in such a way that the thumb points in the direction of current flowing in the conductor then the direction of curling of fingers represent the direction of magnetic field around the conductor अगर यह करें दावर रहा है ता ऐसे पकेटिए है और फिंगर से कर्ट हो रही है what is this direction clockwise ठीक है और ऐसे करेंट अबट जा रहा है था current is current is a straight and magnetic field lines are in anti clockwise direction ठीक है तो current की direction बदलने पर magnetic field की direction भी बदल जाती है right hand thumb rule clear हो गया now we are in magnetic field due to current in a loop or in circular coil अब इसको पढ़ेंगे circular coil के लिए इसका प्रप्स्वाइब के लिए रहा है या कर्पी कर्से कर्ट है तो रहा है